अर्वल्लीना पहाडिया गामे 9 सप्टेंबर ना रोज फाइनांस ओफिस मा थी तसकरोए 9.65 लाख वरेल तीजोरी नी तसकरी करी हती जिला एलसेबी ने चोरी नो भेदुकेलवा मा सफरता मडी शे चोरी ने घटनाना बे आरोप्यो तीजोरी अने 9.65 लाख रोकड पोलिस द्वारा जब्त करवामा आवी शे फाइनांस मा नोकरी करतो कर्मचारी द्वारा चोरी ने अन्जाम अपायो हतो पोलिस द्वारा आरोप्यों नी वदुपुश परज हाथ दराई शे 9 सेप्टेंबर को मेगरज पुलिस टेशन में एक बात मी मिली कि जो लाइट माइक्रो फैनाइन्स की जो ब्रांच है रामगडी के पास उसमें चोरी हुई है जब मेगरज पुलिस टेशन के स्टाफ वहाँ पहुचे तो हमें यह पता चला कि करीबन 9 लाइक 65,000 के पैसे एवाम DVR दो मोबाइल्स तीजोरी यह सब चोरी किये गए थे कभी भी 9 सेप्टमबर की रात को यह हमें सारी बातें पता चलिए उसके बाद हमने BNS सेक्शन 331 अब्लीक 4 पर यह F.I.R. रेजिस्टर की और हमारे जो D.I.G. सर है शी विरेंद्रे सिंग यादफ सर उनके मार्ग दर्शन में LCB ने टीम्स बनाई Technical Surveillance और Human Sources के आधार पर एक Pick Up डाला को रेकोगनाईज किया गया Bolero Pick Up डाला था जिसमें यह सारा उसका शंकासपत अक्टिविटी लग रही थी यह Micro Finance Company के पास जिसमें सारा Material जो मुद्दामाल था वो मेगरत से बाहर ले जाया जा रहा था वही आसपास घुमाया जा रहा था LCB की एक टीम ने बैठ कर सारा Technical Evidence को बहुत अच्छे से अनेलाईज करकर जो Pick Up डाला का जो ओनर है रामचंद शाना भाई डामोर उस पर हमने Zero In किया जो मेगरज करेने वाला है राजपूर में उसको पहले पकड़ा हमारी Teams बनाकर Cordon Off करकर उसके घर से उसके बाद हमें इसके बाद और पता चला कि दो लोग जो इस Micro Finance Company में काम करते थे एक है प्रकाश कुमार नटवर भाई डामोर जो की काम करता था और दूसरा लक्षमन भाई रूपा भाई डामोर जो एक वर्ष पहले काम छोड़ चुका था ये इन तीनों की मिली भगत थी, इन तीनों ने ये पूरी प्लानिंग की थी और इस प्लानिंग के तहट उन्होंने यहाँ चोरी का अंजाम किया था LCB की जो टीम है, led by LCB PI HP Garaasya, इन्होंने पूरा-पूरा मद्दामाल रिकवर किया, जितने रोकर रखम है, 9,65,000 वो रिकवर हुए, एक दो मोबाइल फोन्स रिकवर हुए, जो तिजोरी थी वो भी इन्होंने उठा लिया था, पूरी तिजोरी भी रिकवर हुई है, एवं जो महिंद्रा बोलरो पिकव डाला है, जिसके कीमत 5,000,000 है, खुल मद्दामाल की कीमत है, 14,93,052 रोपीज, यह पूरा-पूरा रिकवर करने में LCB कामियाब कुई है, इन्होंने कोई भी ऐसा पहले इनके खिलाफ को F.I.R. रेजिस्चर नहीं है, यह तीनों आरोपी में स दो जो आरोपी थे, वो यहीं माइक्रो फैनांस कंपनी में काम करते थे, तो उनको पूरा जो माइक्रो फैनांस कंपनी का जो पूरा वर्किंग है, उन्हें पता था, कि कब यहां पैसे रहने वाले हैं, कब यह पैसे उठाने वाले हैं, वो सारी चीज़े उने पता थी, इ एक साल पहले इस माइक्रो फैनेंस कंपनी में काम कर चुका था